नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। तीसरी लहर से निपटने के लिए सरकार चलाएगी मिशन कर्तव्य। झारखंड में कोरोना की संभावित तीसरी लहर से निपटने के लिए सरकार मिशन कर्तव्य चलाएगी। नीति आयोग के निर्देशानुसार इसके तहत जिला स्तर पर गो सीएसओ समन्वय समिति को कार्यशील किया जाएगा। बता दें, यह समिति स्टेट नोडल एजेंसी यूनिसेफ के सहयोग से कोविड से बचाव व रोकथाम की दिशा में काम करेगी। मिशन कर्तव्य का संचालन सरकार तथा स्वयंसेवी संस्थाओं के संयुक्त प्रयास से किया जाएगा। उपायुक्त गो सीएसओ कोऑर्डिनेशन के लिए जिला के नोडल पदाधिकारी होंगे। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने राज्य के सभी उपायुक्तों को इस बाबत निर्देश जारी किया है। झारखंड में लोकल सर्कुलेशन के कारण एक बार फिर से मानसून सक्रिय हो रहा है। बंगाल की खाड़ी में उत्तर पूर्व में कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है। इसके 21 जुलाई तक चक्रवातीय क्षेत्र में बदलने की संभावना है। अभी राज्य में इसका असर देखने को नहीं मिल रहा है। बता दें 20 जुलाई तक राज्य के विभिन्न जिलों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। जैक बोर्ड टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट जुलाई के अंत तक। झारखंड के सात लाख साठ हजार मैट्रिक व इंटर के विद्यार्थियों को रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार है। जैक अध्यक्ष की माने तो जुलाई के अंत तक रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इस रिजल्ट की सबसे खास बात यह है कि कोई टॉपर नहीं होगा। झारखंड में मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट जब जारी होगा तो इस बार कोई टॉपर नहीं होगा। जैक द्वारा टॉपरों की सूची जारी नहीं की जाएगी। आपको बता दें कि कोरोना महामारी के कारण इस बार मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा नहीं ली गई है। नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा में मिले अंक के आधार पर विद्यार्थियों को प्रमोट किया जा रहा है। पीएलएफआई उग्रवादी शनिचर को मारने वाले सुरक्षा कर्मियों को मिलेगा पुरस्कार। पीएलएफआई के उग्रवादी शनिचर सुरीन को मार गिराने वाले सुरक्षा बल के जवानों को पुलिस मुख्यालय की ओर से पुरस्कृत किया जाएगा। बता दें, पश्चिमी सिंहभूम के गुदड़ी और रनिया के जंगल में चाईबासा और खूंटी पुलिस द्वारा संयुक्त अभियान के दौरान पीएलएफआई के 10 लाख के इनामी नक्सली शनिचर सुरीन को मुठभेड़ में मार गिराया गया था। डीजीपी नीरज सिन्हा के द्वारा जवानों को प्रशस्ति पत्र और पुरस्कार दिया जाएगा। झारखंड के सरकारी स्कूलों में चयनित होंगे बाल गंगा मित्र। राज्य के सरकारी स्कूलों और कॉलेजों में बाल गंगा मित्र का चयन किया जाएगा। बता दें, यह बाल गंगा मित्र 30 जुलाई तक नमामि गंगा योजना अंतर्गत चलने वाले पौधारोपण पखवाड़ा में अपने स्कूल कॉलेज में पौधारोपण करेंगे। इसके लिए जिलों के उपायुक्तों को निर्देश जारी किया गया है। बता दें, कोरोना से बचाव के लिए राज्य सरकार की ओर से जारी निर्देश का अनुपालन करते हुए राज्य स्वच्छ गंगा मिशन पौधारोपण कार्यक्रम करने जा रहा है। इसमें गंगा नदी, इसकी सहायक दामोदर नदी और स्वर्ण रेखा नदी के किनारे सभी नगर निकायों के सभी वार्ड और प्रखंड के सभी गांव में एक एक स्वैच्छिक गंगा मित्र का चयन किया जाएगा।
इस काम के लिए पार्षद, मुखिया, जलसाहिया और आम नागरिकों को शामिल किया जाएगा। अभिभावक संघ शुरू करेगा दूसरे चरण का आंदोलन। निजी स्कूलों में फीस के मुद्दे को लेकर पब्लिक स्कूल के अभिभावकों की ओर से ऑनलाइन बैठक का आयोजन रविवार को किया गया। बैठक में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि इस वैश्विक महामारी के कारण पिछले 16 महीनों से सभी स्कूल बंद हैं। अभिभावक लॉकडाउन समय की फीस माफी और स्कूल न खुलने तक ऑनलाइन क्लास के अनुसार फीस निर्धारण की मांग लगातार सरकार से कर रहे हैं, लेकिन सरकार चुप्पी साधी हुई है। उन्होंने कहा कि संघ ने फीस मामले को लेकर एक सप्ताह तक आंदोलन चलाया। जल्द ही संघ आंदोलन के दूसरे चरण की शुरुआत करेगा। बासुकीनाथ में बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं पर रहेगी पाबंदी। बासुकीनाथ मंदिर परिसर स्थित प्रशासनिक सभागार में रविवार को अपर समाहर्ता राजेश राय की अध्यक्षता व एसडीओ महेश्वर महतो के संचालन में प्रशासनिक पदाधिकारियों और बासुकीनाथ धाम पंडा धर्मरक्षिणी सभा के प्रतिनिधिमंडल की बैठक हुई। इसमें 25 जुलाई से शुरू हो रहे श्रावण मास पर चर्चा की गई। अपर समाहर्ता ने कहा कि श्रावण मास के दौरान बासुकीनाथ में बाहरी श्रद्धालुओं के आवागमन पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। बासुकीनाथ आने के तीनों मार्ग पर बैरिकेडेड लगाया जाएगा। वहां प्रत्येक शिफ्ट में मजिस्ट्रेट एवं पुलिस बल की तैनाती होगी। ऑपरेशन चक्रव्यूह में जंगल में छिपाए गए तीन आईडी बरामद। झारखंड के गुमला जिले के चैनपुर के कुरुमगढ़ थाना स्थित कोचागानी व केरागानी गांव के बीच जंगल से तीन आईडी बरामद किया गया, जिन्हें जंगल में ही निष्क्रिय कर दिया गया। आपको बता दें कि पिछले पाँच दिनों से पुलिस द्वारा ऑपरेशन चक्रव्यूह चलाया जा रहा है, तभी जंगल में छिपाया गया तीन आईडी मिला। कोडरमा जिले में 80 प्रतिशत अनुदान पर महिला समूहों को मिलेगा कृषि उपकरण। तीन साल के लंबे इंतजार के बाद कोडरमा जिले में सक्रिय महिला स्वयं सहायता समूह के बीच 80 प्रतिशत अनुदान पर कृषि उपकरण दिए जाएंगे। बता दें, कोडरमा जिला भूमि संरक्षण पदाधिकारी अशोक सम्राट ने बताया कि कृषि यांत्रिकीकरण योजना को लेकर गत तीन सालों से गतिरोध के चलते क्रियान्वयन नहीं हो पा रहा था। इससे जिले के किसान इस योजना का लाभ लेने से वंचित थे। बता दें, योजना के तहत कोडरमा जिले में पंद्रह महिला समूहों को 80 प्रतिशत अनुदान पर लगभग 60 लाख रुपए की लागत वाले मिनी ट्रैक्टर, पावर ट्रिलर व छोटे कृषि यंत्र उपलब्ध कराए जाएंगे। झारखंड में बत्तीस नए केस मिले हैं, जो रांची से 10, पूर्वी सिंहभूम पाँच, हजारीबाग तीन, बोकारो दो, धनबाद चार, कोडरमा एक, पलामू एक, देवघर एक, लातेहार एक, गढ़वा एक, साहिबगंज दो, पाकुड़ से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ सत्ताईस है। भारत में अड़तीस हज़ार तीन सौ उन्नीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख सोलह हज़ार तीन सौ तैंतीस है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची तिरसठ, पूर्वी सिंहभूम चौवालीस, हजारीबाग अठारह, बोकारो सत्ताईस, धनबाद सत्रह, रामगढ़ पंद्रह, पश्चिमी सिंहभूम चार, कोडरमा उन्नीस, पलामू नौ, देवघर आठ, गुमला बारह, गिरिडीह जीरो, लातेहार ग्यारह, खूंटी दो, सरायकेला खरसावां छः, सिमडेगा बारह, गढ़वा दो, लोहरदगा तेरह, चतरा तीन, गोड्डा चार, जामताड़ा सत्ताईस, साहिबगंज छः, दुमका चार, पाकुड़ में एक मरीज एक्टिव हैं। ट्रॉफी टी शर्ट घोटाला जांच को सरयू राय ने लगाया विशेष दूत। झारखंड स्थापना दिवस समारोह 2016 में बहुचर्चित ट्रॉफी टी शर्ट साज सज्जा व गीत संगीत घोटाले की विधायक सरयू राय ने अपने स्तर से भी जांच करानी शुरू कर दी है। उन्होंने मुख्यमंत्री व एसीबी को भी पत्र लिखकर इस पूरे प्रकरण की जांच का अनुरोध किया है। बता दें, विधायक सरयू राय ने टी शर्ट घोटाले की जांच के सिलसिले में दिल्ली से अपना विशेष दूत लगाया है। टी शर्ट लुधियाना के कुड़ू फैब्रिकेस से सप्लाई किए जाने का दावा किया गया था और इस मामले में पाँच करोड़ रुपए का भुगतान भी दिखाया गया था। विधायक सरयू राय ने अपने विशेष दूत को दिल्ली से पंजाब में वाणिज्य कर अधिकारी के पास भेजा है ताकि उनसे मिलकर अधिक जानकारी जुटाई जा सके। मंदी के दौर से गुजर रहे व्यापारी, मदद करे पुलिस। राजधानी रांची की लॉ एंड ऑर्डर व्यवस्था में सुधार के सुझावों को लेकर झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एक प्रतिनिधिमंडल वरीय पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र झा से उनके आवास पर मिला। मुलाकात के दौरान चैम्बर ने हाल के दिनों में राजधानी में हुई आपराधिक वारदातों पर चर्चा की और इस पर नियंत्रण के लिए अपने सुझावों से अवगत कराया। रेमडेसिविर कालाबाजारी मामला। रेमडेसिविर की कालाबाजारी में विशेष जांच दल की जांच की आंच अब बरियातू रोड के एक निजी अस्पताल सहित कई निजी अस्पतालों तक पहुंच चुकी है। एसआईटी इसके बारे में फिलहाल कुछ भी बोलने से परहेज कर रही है, लेकिन यह बताया जा रहा है कि शीघ्र ही इस मामले में एक और बड़ा खुलासा होगा। कुछ बड़े अधिकारियों की मिलीभगत की बात भी सामने आ रही है और इस बिंदु पर भी छानबीन जारी है। अनलॉक के साथ तेजी से सक्रिय हुए मानव तस्कर। झारखंड में अनलॉक की शुरुआत के साथ ही एक बार फिर मानव तस्कर सक्रिय हो गए हैं। मानव तस्करों को सक्रिय होने के बाद सीआईडी और पुलिस की टीम भी मानव तस्करों पर नजर रखी है। खासकर राजधानी रांची के रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट पर विशेष निगरानी रखी जा रही है। लॉकडाउन और कोरोना काल के दौरान भी कई मामले सामने आए हैं। बता दें, इसी कड़ी में रांची रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट से दो दर्जन से अधिक लड़कियों को मानव तस्करों से चुंगल से बचाया गया है। सूर्याबेड़ा गांव की बदली तस्वीर। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के जंगल व पहाड़ की तलहटी में बसे सूर्याबेड़ा गांव की तस्वीर तेजी से बदल रही है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren के आदेश के बाद तेजी से विकास कार्यों के कारण लोगों के चेहरे खिल उठे हैं। बिजली, सड़क, पानी और रोजगार से ग्रामीण उत्साहित हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren के आदेश के बाद मुसाबनी प्रखंड मुख्यालय से करीब पंद्रह किलोमीटर दूर घने जंगल पहाड़ की तलहटी में बसा सूर्याबेड़ा गांव अब विकास से अछूता नहीं रहा।
करमटोली चौक में हुई आषाढ़ी पूजा। करमटोली चौक में रविवार को आषाढ़ी पूजा की गई। हात्मा के पहान जगलाल पहान ने विधिवत पूजा की। इस वर्ष अच्छी खेती और गांव घर में सुख शांति और समृद्धि के लिए सिकबोगा से प्रार्थना की गई। ज्ञात हो कि हर वर्ष धनरोपी से पूर्व हर मौजा में जनजातीय समुदाय आषाढ़ी पूजा करता है। रांची रेल मंडल के सुरक्षा आयुक्त को मिला डीजी प्रशंसा पदक। रेलवे सुरक्षा बल के रांची रेल मंडल के मंडल सुरक्षा आयुक्त प्रशांत यादव को डीजी प्रशंसा पदक मिला है। यह पदक उन्हें कोरोना काल में बेहतरीन काम करने और रेल मंडल में क्राइम जीरो करने के लिए दिया गया है। साथ ही सैंतीस नाबालिगों को मानव तस्करों से बचाने, ग्यारह लोगों पर मानव तस्करी को लेकर प्राथमिकी दर्ज करने, रेलवे स्टेशन से पचास लाख रुपए का अवैध राशि पकड़ने और जांच कर सोलह करोड़ रुपए बरामद करने के लिए दिया गया है। खूंटी जिले में कैंप लगाकर लिया जाएगा केसीसी के लिए आवेदन। खूंटी जिले में पात्रधारी किसानों को केसीसी लोन देने के लिए कैंप लगाकर आवेदन लिया जाएगा। डीसी के निर्देश पर अड़की प्रखंड लगाए जाने वाले कैंप की सूची जारी की गई है। बता दें, आवेदनों का पंचायतवार सत्यापन कराकर जिन किसानों को अब तक केसीसी से आच्छादित नहीं किया गया है, उनका फॉर्म भरकर निकटतम बैंक में जमा कराते हुए अविलंब केसीसी निर्गत कराने का सुनिश्चित किया जाएगा। नदी पार कर रहा ट्रैक्टर पानी के तेज बहाव में डूबा। लातेहार के मनका प्रखंड के जानहो गांव के पास मैला नदी में रविवार शाम साढ़े चार बजे एक ट्रैक्टर बाइक समेत बह गया। ट्रैक्टर चालक झुगल उरांव उफनती नदी से किसी तरह जान बचाकर बाहर निकला। बता दें, उसने बताया कि बारिश होने लगी थी तभी वह ट्रैक्टर लेकर घर की ओर जाने लगा। नदी में पानी कम था। उसने बताया कि कम पानी देखकर नदी पार करने के लिए उसने ट्रैक्टर नदी में उतारा। जैसे ही नदी में ट्रैक्टर उतारा, पानी का बहाव तेज हो गया। पलामू में ग्रामीणों की सहायता से पुलिस ने सात अपहरणकर्ताओं को किया गिरफ्तार। झारखंड के पलामू जिले में रविवार को पुलिस ने बिहार के औरंगाबाद जिले से एक व्यक्ति का कथित तौर पर अपहरण करके यहां छतरपुर के जंगल पहुंचे सात कथित अपहरणकर्ताओं को ग्रामीणों के सहयोग से गिरफ्तार किया। फिर उनके कब्जे से अपहरण किए गए व्यक्ति को रिहा करा दिया। बता दें, पुलिस ने इसकी जानकारी दी है। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.